Hey guys, welcome back to Discovering Nearby. I am Sanket Kashyap और आज मैं बात करने जा रहा हूँ एक इंपॉर्टेंट चीज़ की, जो कि है earpods की। वैसे तो चैनल पर आपको airpods के और airpods pro के रिव्यू मिल जाएंगे, तो मैंने उन्हें ऑलरेडी कवर कर लिया है। अगर आप उनके बारे में जानना चाहते हो तो वीडियो चेक कर लेना, लेकिन आज मैं बात करूंगा earpods के बारे में। अब कुछ लोग सोचेंगे कि यार ये क्या डम्ब आइडिया है कि सिंपल ईयरफोन्स का रिव्यू क्यों कर रहा हूँ। बेसिकली जैसे आपको पता है कि लास्ट ईयर से हमें अब बॉक्स के अंदर ईयरफोन्स नहीं मिलते, मतलब earpods नहीं मिलते। तो मुझे लगा कि काफ़ी लोग इन्वेस्टमेंट करने से पहले सोचते हैं कि इन्हें ले लें या कोई, या फिर थोड़े सस्ते वाले ब्लूटूथ वाले ले लें, क्योंकि आपको पता है कि ब्लूटूथ भी आजकल ठीक ठाक कंपनियों के डेढ़ हज़ार से शुरू हो जाते हैं और इसकी कीमत भी अठारह सौ, दो हज़ार, पंद्रह सौ ऐसे ही मिलता है। ऑफ, ऑफ में कभी कभी पंद्रह सौ तक मिल जाता है, वरना कई बार मैंने बाईस सौ, तेईस सौ तक भी देखा है। तो आपको ये लेनी चाहिए, नहीं लेनी चाहिए। उप्स, ये उलझ गई थोड़ी, तो चलो इसे साइड में रख देते हैं तो इसके बारे में बात करते हैं। तो पहले तो मैं ये एक डिस्क्लेमर देना चाहूँगा कि ये वीडियो मेरा खुद का रिव्यू है, मतलब मेरा खुद का ओपिनियन है, मुझे पहले तो स्पॉन्सर नहीं किया। दूसरा, हो सकता है आपके ओपिनियंस मैटर करते हों, आपको कुछ अच्छे ऑप्शंस पता हों, तो कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको क्या लगता है इसके बजाय हम क्या ले सकते हैं, ताकि जो व्यूअर्स हैं उनको पता चल जाए और जो व्यूअर्स हैं वो कमेंट चेक कर लें, ताकि उनके मन में कोई डाउट हो, किसी और ईयरफोन्स को लेने का मन हो तो कमेंट्स में शायद लोगों ने मैंशन कर दिया हो। तो फिलहाल शुरू करते हैं earpods के रिव्यू। तो जैसे कि मैंने बताया मेरा खुद का परसेप्शन है, तो हो सकता है मैं गलत भी हूँ, लेकिन मैं अपना ऑनेस्ट ओपिनियन दे रहा हूँ और मैं बताऊंगा कि क्यों ये बेस्ट हैं। यस, मैं इन्हें सबसे बेस्ट ईयरफोन्स कंसीडर करता हूँ। मैं इन्हें बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ कंसीडर करता हूँ कि अगर आपके पास एक आईफोन है तो आपको ज़रूर earpods में इन्वेस्ट करना चाहिए। अब इसके बहुत सारे रीजंस हैं कि आपको क्यों इन्वेस्ट करना चाहिए, तो मैं उन्हें ब्रेक डाउन करूंगा। तो फर्स्ट है जो है इसकी साउंड क्वालिटी। अब साउंड क्वालिटी में लोगों का थोड़ा व्यू डिफरेंट हो सकता है, क्योंकि कुछ लोग सोचते हैं कि बेस ज़्यादा होने का मतलब है कि साउंड क्वालिटी अच्छा होना, लेकिन ऐसा नहीं है। Earpods की साउंड क्वालिटी बहुत अच्छी है, इसमें हैवी बेस नहीं है, लेकिन जो साउंड क्लैरिटी है वो बहुत ऑसम है। अगर आपने अब तक ऐसा एक्सपीरियंस नहीं किया है तो मेरे अकॉर्डिंग आप काम कीजिए, apple म्यूजिक की सब्सक्रिप्शन लेके और इक्वलाइजर चेंज करके आप सुनिए, तो आपको महसूस होगा कि ये कैसा साउंड करते हैं। और मैंने इस रेंज के और भी काफ़ी ईयरफोन्स यूज़ करे हैं, लाइक सोनी के और उन सब के, लेकिन मुझे इसकी साउंड बहुत बेटर लगती है। सबसे बड़ी खासियत यह है कि हैवी बेस ना होने के कारण आप इसे बहुत ज़्यादा देर के लिए पहन सकते हैं बिना किसी टेंशन के। ऐसा नहीं है कि आपके कान दर्द होने लग जाएंगे और ये सब। तो आपकी तो साउंड क्वालिटी जो कि एक मेन इंपॉर्टेंट थिंग है, जो कि आप कंसीडर करेंगे जब आप कोई भी हेडफोन लेंगे, क्योंकि साउंड के लिए या गाने सुनने के लिए आप ले रहे हैं तो उसके लिए बहुत ही बढ़िया चीज़ है। अब साउंड की बात कर ली है और साथ ही साथ मैंने बताया था कि कान में से आप ज़्यादा देर के लिए पहन सकते हैं, तो उसी से दूसरा इसका एडवांटेज निकल जाता है, that is इसका कंफर्ट। जो इसके ईयर टिप्स का डिज़ाइन है वो बहुत ही बढ़िया है, वो आपके कान के अंदर अच्छे से फिट हो जाते हैं। इसी वजह से, इस डिज़ाइन की वजह से ही मुझे airpods pro से बेटर airpods लगते हैं। वैसे तो airpods के अंदर बहुत ज़्यादा फीचर है, बहुत अच्छी बेस है और बहुत अच्छी साउंड है, लेकिन फिर भी मुझे अगर पर्सनली पूछा जाए तो मुझे airpods airpods pro से ज़्यादा अच्छे लगते हैं, क्योंकि उसका डिज़ाइन भी Earpods जैसा है। तो मैं आपको भी ये कहना चाहूँगा कि यस ये बेटर हैं उस। तो यस इसकी शेप बहुत अच्छी है, आप आसानी से अपने कान में डाल सकते हैं। कुछ लोगों को इन ईयर पसंद होते हैं, लेकिन मुझे वो पसंद नहीं होते क्योंकि एक तो उनमें बेस कुछ ओवर आता है, दूसरा वो कुछ टाइम के बाद आपको थोड़ा अनकंफर्टेबल महसूस होने लग जाते हैं। बाकी airpods pro के साथ ये प्रॉब्लम नहीं है, वो बहुत अच्छे से आपके कान में फिट होते हैं। उन्होंने पता नहीं क्या मैकेनिज्म उसके अंदर दिया हुआ है कि वो एयर एलिमिनेट कर देता है, जिसकी वजह से वैक्यूम नहीं बनता। सो काइंड ऑफ वो काफी कंफर्टेबल है। अब तीसरी चीज जो मुझे इसके में अच्छी लगती है, ये दो कनेक्टर के साथ अवेलेबल है, लाइक एक लाइटनिंग कनेक्टर है, एक 3.5 mm, तो आपके पास ओल्डर है तो आप उसको यूज कर सकते हैं अगर आपके पास कोई और कंपनी का मोबाइल है यूएसबी सी अडेप्टर लेके साथ में। और इसके साथ साथ जो लाइटनिंग कनेक्टर है वो डायरेक्ट कंपेटेबल है आपके ईयरफोन्स के साथ, तो ये भी मुझे एक अच्छी चीज़ लगती है। वैसे आप दोनों में से कोई भी चूज़ कर सकते हो, अगर आपके पास लाइक बहुत सारे डिवाइसेस है जिसमें आप गाने सुनते हो तो आप 3.5 mm वाला भी चूज़ कर सकते हो, लेकिन अगर आप एक आईफोन यूज़र हो तो मेरे हिसाब से वो परफेक्ट है। फोर्थ थिंग जो मुझे उसमें अच्छी लगती है that is उसके साथ जो उन्होंने एडिशनल फीचर दिए हुए हैं। लाइक अगर आप देखोगे कि उसके बटन से आप फोटो क्लिक कर सकते हो और काफ़ी चीज़ें थोड़ी बहुत फंक्शनैलिटी है, गाने चेंज कर सकते हो, तो ये भी छोटे से बेनिफिट्स हैं लेकिन अच्छे हैं। मुझे ये थोड़े से ठीक लगे। शायद कोई थर्ड पार्टी मैंने वैसे ज़्यादा यूज़ नहीं करे, लेकिन मुझे नहीं लगता उनके अंदर ये फैसिलिटीज अवेलेबल है। और लास्ट है जो उसका माइक है, उसका माइक बहुत अच्छा है अगर आप कॉल करते हो, और इवन मैंने कई बार वॉइस रिकॉर्डिंग या वॉइस ओवर देने की कोशिश किया वीडियो में, तो उसका माइक बहुत अच्छा परफॉर्म करता है। और कॉल पे अगर आप बात करोगे तो लिटरली किसी ने भी कोई खास दिक्कत महसूस नहीं करी, मैं बहुत आसानी से उससे बात कर लेता हूँ। तो ये सब चीज़ें बहुत अच्छी हैं इसके बारे में। तो ये टॉप फाइव रीजंस है जिसकी वजह से आपको airpods लेने चाहिए। अब जनरली जो भी आईफोन खरीद रहा है उसके मन में ये आता है कि यार क्यों ना airpods ले लूँ, airpods में क्यों इन्वेस्ट करूँ, क्योंकि इसमें एक तो कनेक्टर नहीं है, 3.5 mm हेडफोन का अलग से, तो चार्जिंग के साथ लगा के आप सुन भी नहीं सकते। वो काफी हद तक ठीक है, लेकिन मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल, अगर आप अपनी बैटरी लाइफ अच्छे चाहते हो तो फोन को हीट मत होने दो, लेकिन अगर आप चार्जिंग पे लगा के उसे यूज करोगे तो you will end up affecting your battery health. तो अगर अपनी बैटरी हेल्थ को इफेक्ट नहीं करना है अपने ज्यादा हार्मफुल, तो उसे चार्जिंग में लगा के यूज ना करें। तो इन हेडफोन का मुझे ये फायदा लगता है कि आदमी थोड़ा अवॉइड करता है चार्जिंग पे लगा के यूज करना। सेकेंडली, उन airpods के साथ एक दिक्कत जो मुझे मेजरली लगती है that is charging. अब इसकी चार्जिंग ऑब्वियसली बात है थ्रू आउट the day चल सकती है, लेकिन ये एक एडिशनल चीज होगी जो आपको कहीं अगर आप काफी लंबे ट्रिप पर हैं तो चार्ज करनी पड़ेगी, तो ये मुझे थोड़ा सा सेटबैक लगता है। एंड थर्ड थिंग है, इन्हें कैरी करना उनसे आसान है। ऑब्वियसली बात है वो बहुत छोटे हैं, उन्हें भी आप आसानी से कैरी कर सकते हो, लेकिन अगर इन दोनों में कंपेयर किया जाए, मतलब airpods और airpods pro में और earpods में, तो ये हेडफोन कैरी करना बहुत ज्यादा आसान है। एंड लास्ट चीज है प्राइस। उसके लिए आपको काफी पैसा खर्चना पड़ेगा और इसके लिए आपको इतना पैसा नहीं खर्चना पड़ेगा, तो मुझे ये काफी हैंडी चीज लगता है। अगर आपके पास airpods हैं, मतलब मेरे पास जैसे airpods हैं, airpods pro भी है, लेकिन मैंने airpods भी शुरू से यूज किए हैं, क्योंकि कई बार होता है बैटरी खत्म हो गई या बहुत सारी चीजें होती हैं। आपको सच बताऊं तो कि मैं चार्ज नहीं कर सकता या मैं एक लंबे ट्रिप पे जा रहा हूं, तो मैं airpods को कैरी करने से बचता हूँ, क्योंकि उसे कई बार खोने का भी डर रहता था। airpods pro में दिक्कत नहीं थी, airpods में मुझे होता था कई बार वो कान से निकल जाता था, तो ये थोड़ी सी दिक्कत थी जिसकी वजह से मैं airpods मानता हूँ। तो अगर आप एक आईफोन यूजर हैं तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप airpods में ज़रूर इन्वेस्ट करें। अगर आप इन्हें खरीदना चाहते हैं तो उनका डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से खरीद सकते हैं। और अगर आपके पास पैसे कम है तो उसके साथ साथ मैंने थोड़े और अच्छे हेडफोन के लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया है, तो आप रिव्यूज़ के अकॉर्डिंग उसे चेक कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास पैसे हैं तो मैं आपको कहूँगा कि अगर आपने रिसेंटली IPhone 11 लिया है या iPhone 12 लिया है या iPhone 13 लोगे या लिया है, तो कोई भी आईफोन लिया है तो मेरे अकॉर्डिंग आपको airpods में इन्वेस्ट ज़रूर करना चाहिए। ये एक नेसेसरी डिवाइस है और ये मैंने कवर किया है best accessories for your iPhone. अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो उसका लिंक ऊपर आ रहा होगा और डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, तो वो वीडियो भी एक बार चेक कर लेना। So hope you enjoyed the video. अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो लाइक कर देना, और अगर कोई दोस्त कंफ्यूज हो ईयरफोन्स को लेकर apple के तो उसको ये वीडियो फॉरवर्ड कर देना। बाकी apple के और वीडियोस देखने के लिए इस चैनल को देखते रहिए, और मैं काफ़ी ऑलरेडी वीडियो पोस्ट कर चुका हूँ, तो एंड में प्लेलिस्ट भी आ जाएगी या डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक भी मिल जाएगी। बाकी आईफोन से रिलेटेड और एसेसरीज खरीदने के लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। सो, अगर आपको इस चैनल का कॉन्टेंट अच्छा लग रहा है और आपको मज़ा आ रहा है वीडियो देखने में तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, क्योंकि वो बिल्कुल फ्री है। मतलब <laughs> मैं इतनी मेहनत कर रहा हूँ, आपके लिए फ्री में कर रहा हूँ, थोड़ा मज़ा सा आ जाएगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, टिल then bye bye.
तो जैसे कि मैंने पहले ही बताया है कि अगर आपको ईयरफोन्स खरीदने हैं तो उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, और मैंने बाकी भी अच्छे ईयरफोन्स के लिंक डाल दिए हैं डिस्क्रिप्शन में जो कि अच्छी साउंड क्वालिटी देते हैं। लेकिन हाँ, वो airpods के बराबरी पे मैं नहीं कह सकता, कुछ लोग कुछ बेटर भी हैं, लेकिन मेरे हिसाब से airpods के जो टक्कर के हैं मैंने उनके लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दी हैं, तो आप उन्हें एक बार ज़रूर चेक करें। तो मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, टिल then bye bye.